Hello students and welcome back to Khatri Educare. अभी तक हमने subtraction पढ़ा, addition पढ़ा, 2 एंड 3 digit के नंबर्स थे और उनको वापस कैसे चेक करते हैं वो भी पढ़ा। कुछ हमने वर्ड प्रॉब्लम्स भी पढ़ी थी। आज हम करने वाले हैं मिक्स्ड वर्ड प्रॉब्लम। इसमें हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे, उसमें addition भी आएगा और subtraction भी आएगा और addition और subtraction मिक्स में भी आएगा। तो सबसे पहले लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है कि Naman sold 308 mask on Wednesday, यानी कि नमन ने क्या बेचे हैं? मास्क बेचे हैं। तो उसने सबसे पहले शुरू किया है वेडनेसडे को, उसने सेल किए 308 मास्क। उसके बाद वेडनेसडे के बाद में उसने ट्यूसडे को फिर से मास्क बेचे। कितने बेचे? 129 मास्क। ठीक है, अब क्या पूछ रहे हैं कि how many mask did he sell all together. अब देखिए ये क्वेश्चन में क्या पूछा है, how many he sell all together. All together means उसने दोनों मिलाकर कितने बेचे। इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर आपको करना है addition करना है। तो दो नंबर कौन से है, 308, दूसरा है 125। ये क्या है, ये मास्क है, ये वेडनेसडे को बेचे और ये ट्यूसडे को बेचे। तो टोटल मास्क कैसे निकालेंगे, इनका addition, 3 digit के नंबर्स है तो ones, tens and hundreds. Wednesday के 308 तो 8 0 3 हंड्रेड्स में। उसके बाद ट्यूसडे को बेचे 129, तो 129 हम यहां लिखेंगे। क्या पूछा है, addition, तो addition करना है। अब addition के लिए देखिए सबसे पहले वंस को लेंगे। वंस में क्या है, 8 प्लस 9, 8 प्लस 9 कितना होता है, 17। 17 क्या है, 17 है वंस। इसको क्या लिखेंगे, 1 टेंस प्लस 7 वंस। तो वंस पे लिखिए आप 7 और ये जो 1 है 10 में ये जाएगा यहां पर एज ए कैरी। तो अब देखिए टेंस में क्या है, टेंस में है 1 प्लस 2, 1 ये 0 प्लस 2, 0 प्लस 2 होता है 2 और 1 कैरी है, 2 प्लस 1 इक्वल टू 3। क्या लिखेंगे, 3। और उसके बाद में 100 का प्लेस, 100 के प्लेस पे क्या है, 3 प्लस 1, 3 प्लस 1 होता है 4। तो क्या आंसर मिला, 437। इसका मतलब नमन ने वेडनेसडे और ट्यूसडे दोनों दिनों को मिलाकर टोटल 437 मास्क उसने बेचे।
एक और एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल में ऐसा पूछा है कि a toy store has 519 model airplanes. एक स्टोर में 519 एयरप्लेन्स है और it sells 228 model airplanes. मतलब उस स्टोर में 519 मॉडल एयरप्लेन्स थे और 228 उसने क्या किए, बेच दिए। How many model airplanes are left, इसका मतलब क्या है, how many model airplanes are left, मतलब कि अब उस स्टोर में कितने एयरप्लेन्स बचे हैं, आर लेफ्ट कितने बचे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, ये होता है subtraction. तो क्या दिया है, इतने टोटल थे, इतने बेच दिए, अब बाकी कितने यहां पर बचे हैं। तो इसमें क्या करना है, subtraction. subtraction के लिए क्या करेंगे, again places ones, tens and hundreds. Total कितने थे, 519, तो वंस, ये वंस में 9 आएगा, ये 1 टेंस में और 5 आएगा हंड्रेड्स में। और कितने बेचे, 228, तो 8 2 और ये 2, क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, ये minus लगाया, ठीक है। अब देखिए, अब यहां पर क्या करेंगे, सबसे पहले लेते हैं वंस का प्लेस। वंस के प्लेस में क्या है, 9 - 8। अब 9 - 8 कितना होता है, 1 होता है, तो हम यहां पर लिखेंगे 1। अब बारी आती है टेंस के प्लेस की। टेंस के प्लेस में क्या है, 1 - 2, तो 1 छोटा है 2 बड़ा है। क्या करेंगे, रीग्रुपिंग या यहां से 100 से बोरो लेंगे। अब बोरो लेंगे तो क्या होगा, यहां पर क्या है, 5 हंड्रेड्स है और 1 टेंस है। अब रीग्रुपिंग में क्या बनेगा, ये 4 हंड्रेड्स प्लस 1 हंड्रेड्स प्लस 1 टेंस, ये 4 हंड्रेड्स और ये 100 बन जाएगा 10 टेंस और ये 1 टेंस, ये टोटल बन गया 11 टेंस। मतलब 400 और 11 टेंस बन गए। अब टेंस में क्या आएगा, 11 हंड्रेड्स में 4। अब टेंस में क्या आएगा, 11 - 2, 11 - 2 होता है 9, तो यहां पे लिखेंगे 9। अब बारी आती है 100 के प्लेस की। 100 के प्लेस पे क्या है, 4 - 2, 4 - 2 इक्वल टू 2। तो अब उस स्टोर में कितने मॉडल एयरप्लेन्स बचे हैं, 291।
एक और एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल में क्या पूछा है कि there are 578 animals in a dairy farm. एक डेयरी फार्म है, उस डेयरी फार्म में 578 एनिमल्स है, ठीक है। आउट ऑफ these means उनमें से 187 आर काउज, तो 187 काउज है, 169 क्या है, गोट्स है, मतलब गाय 187 है, गोट्स 169 है, and the rest are buffaloes, और जो बाकी बच गई वो बफेलोज है। अब फाइंड आउट क्या करना है, how many buffaloes are there, निकालनी क्या है, बफेलोज जो यहां पर नहीं दे रखी है। दिया क्या है, टोटल एनिमल्स दिए हैं, उनमें से काउज है, गोट्स है दे रखी है, लेकिन बफेलोज कितनी है वो नहीं दे रखी है, वो यहां पर फाइंड आउट करना है। तो देखिए टोटल एनिमल्स है 578, काउज है 187, गोट्स है 169। तो क्या करना है, सबसे पहले टोटल एनिमल्स 578, उसमें से minus कर देना है काउज को और गोट्स को। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इससे बेटर है कि हम काउज और गोट को ऐड कर देंगे और इनका जो सम आएगा उस सम को minus कर देंगे टोटल एनिमल में से। मतलब यहां पर addition भी है, subtraction भी है। इससे पहले जो हमने दो एग्जाम्पल किए हैं वो एक addition का था और एक subtraction का था। तो यहां पर मैं लिखता हूं टोटल काउज प्लस गोट्स, ठीक है। तो क्या करेंगे, इनको ऐड करेंगे, places ones, tens, hundreds. Cows कितनी है 187, ये 7 8 टेंस में 1 आएगा हंड्रेड्स में। गोट्स 169, तो 9 6 और 1। क्या करेंगे, इन दोनों को पहले हम प्लस कर देंगे। तो प्लस करेंगे सबसे पहले वंस का प्लेस, वंस के प्लेस में 7 प्लस 9 कितना होता है, 16 आएगा। 16 वंस है तो वंस में जाएगा 6 और 1 जाएगा एज ए कैरी टेंस के अंदर। अब बारी आती है टेंस की। टेंस में क्या है, 8 प्लस 6, 8 प्लस 6 होता है 14, 14 1 है कैरी का, टोटल हो गया 15। 15 क्या है, टेंस है, 5 को लिखेंगे टेंस में और 1 जाएगा कैरी 100 में। अब हंड्रेड्स में क्या है, 1 प्लस 1 इक्वल टू 2, 1 है कैरी, टोटल 3। तो यहां पे मैं लिखता हूं 3। इसका मतलब ये काउज और गोट मिला के 356 हो गए। अब 356 हमें पता है, टोटल 578 है। अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो मिल जाएगी बफेलोज। तो क्या करेंगे, अब सब्ट्रैक्ट की बारी, वंस, टेंस, हंड्रेड्स। अब क्या करना है, टोटल एनिमल यहाँ पे लिखने हैं, तो 8 आएगा वंस में, 7 आएगा टेंस में, 5 आएगा हंड्रेड्स में। minus करना है किसको, काउज एंड गोट्स, जो एनिमल्स हमें पता है टोटल, तो 3 5 6, ठीक है, 6 आएगा वंस में, 5 टेंस में, 3 हंड्रेड्स में। क्या करना है, इसको करना है सब्ट्रैक्ट करना है। अब सब्ट्रैक्ट के लिए देखिए, सबसे पहले वंस का प्लेस, वंस के प्लेस में 8 minus 6 कितना होता है, 2। क्या लिखेंगे, 2। टेंस में 7 minus 5 कितना है, 2, ये 2। हंड्रेड्स में 5 minus 3, देखिए यहां पर हमें कहीं भी बोरो की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि ऊपर के जो नंबर है, जो डिजिट है वो नीचे के नंबर से बड़े हैं। तो अगेन 5 minus 3 क्या हो गया, 2। तो क्या मिला हमें आंसर, 222। ये 222 क्या है, ये है बफेलोज है डेयरी फार्म के अंदर। तो सबसे पहले हमने addition किया, उसके बाद में क्या किया, subtraction किया और क्या निकाला, बफेलोज। तो ये थी कुछ Word Problems. आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी Word Problems को अच्छे से कर पाएंगे। तो आशा करता हूं कि आज की जो एक्सरसाइज आपने बहुत अच्छे से समझी होगी और मैं ये भी आशा करता हूं कि आप इसकी प्रैक्टिस जरूर करेंगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you.